चलिए दोस्तों, HTML के अंतर्गत अगली जो चीज़ हम पढ़ने वाले हैं, जो टैग हम पढ़ रहे हैं, उसमें हम पढ़ेंगे Table Tag के बारे में। तो देखिए, टेबल आपको पता होगा क्या होता है। इसके जस्ट पहले हमने लिस्ट टैग के बारे में बात की है। तो HTML में जब भी हम कोई चीज़ बनाते हैं तो उसको लिखने से पहले उसको टैग के फॉर्म में लिखना होता है। टैग के अंतर्गत ही देंगे तभी वो चीज़ जो है वेब पेज में डिस्प्ले होगी, अन्यथा वो डिस्प्ले नहीं होगी। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे टेबल अगर बनाना तो Table Tag उपयोग होता है। अब टेबल क्या होता है, जैसे आप यहाँ देख सकते हैं ये टेबल होता है। टेबल आपने देखे ही होंगे। टेबल में जो है कंप्लीट, ये जो है कंप्लीट टेबल कहलाता है ये। परंतु टेबल बनाने से पहले हमको कुछ चीज़ें ध्यान रखना है। जो आड़ी चीज़ें दिख रही इसको बोलते हैं रो, और जो खड़ी चीज़ें दिख रही उसको बोलते हैं कॉलम। रो और कॉलम से मिलकर क्या बनता है, टेबल। पर इसमें सबसे छोटी जो चीज़ होती है वो होती है सबसे छोटा एलिमेंट, इसे बोलते हैं सेल। ठीक है, तो तीन चीज़ें हो गई यहाँ पे, एक सेल हो गया, परंतु सेल बनाने से पहले हमको रो बनाना जरूरी कि नहीं, तो रो बनाने के लिए यहाँ पे एक टैग होता है। ठीक है, कॉलम बनाने के लिए हमको टीडी लिखना होता है, तो टीडी ऑटोमेटिक बनते जाता है जितने रिकॉर्ड। जैसे मान लो हमने टेबल बनाए, सीरियल नंबर, नेम, एड्रेस। ठीक है, तो यहाँ सीरियल नंबर वन लिख दिए, फिर नाम लिख दिए, फिर एड्रेस लिख दिए, फिर उसके बाद सीरियल नंबर टू, फिर नाम, फिर एड्रेस। इस प्रकार हमारे रिकॉर्ड बढ़ते जाएंगे तो हमारी सेल की संख्या यानी कि कॉलम जो है धीरे धीरे रो बढ़ेगी तो ऑटोमेटिक जो है कॉलम भी बढ़ते जाएंगे। ठीक है, क्योंकि कॉलम हम जो है रो बनाकर नहीं छोड़ते, उसमें कुछ ना कुछ लिखना होता है। तो आपको टेबल तो समझ में आया होगा। जैसे मान लो मैं अगर वर्ड में चलता हूँ, जैसे ये वर्ड चले, ठीक है, वर्ड में हमने ये टेबल बनाया और टेबल में हमने जो सीरियल नंबर लिख दिए, नेम लिख दिए और ये एड्रेस लिख दिए। ठीक है, उसके बाद यहाँ वन लिख दिए, यहाँ नाम लिख दिए हमने, ठीक है, जो भी हमको लिखना है। उसके बाद हमने यहाँ लिख दिए, फिर उसके बाद दूसरा लिखे और यहाँ पे हमने देखे और उसका भी एड्रेस लिख दिए। अब क्या दो ही रिकॉर्ड बस टाइप करना है क्या? बिल्कुल नहीं, हम सीधे यहाँ पे दूसरी रो लेंगे और दूसरी रो में फिर से तीन नंबर लिखकर यहाँ पे हम जो है अगला रिकॉर्ड टाइप करेंगे। ठीक है, यहाँ पे फिर से हमने ये ले लिए। तो इस प्रकार हम जो है रिकॉर्ड की संख्या बढ़ाते जाते हैं। तो आप समझ गए होंगे जो है कंप्लीट रो कहलाती है, यानी कि एड्रेस के बाद हमको रो को क्या करना पड़ता है, ब्रेक, यानी कि टी आर टेबल रो को हमको ब्रेक करना होगा। आगे हम देखेंगे इसके बारे में। उसके बाद फिर से हमने एक रो लिए, कहाँ तक, यहाँ तीन सेल तक, फिर उसके बाद एक रो लिए, तो इस प्रकार ये ब्रेक हो रही। मान लो अगर ये रो को हमने बंद नहीं किए तो वो आगे तक चली जाएगी, तो ये दिक्कत होगी। तो चलिए इसी को हम जो है HTML में बनाएंगे। पहले मैं आपको कुछ जानकारी दे देता हूँ। तो जैसे हम टेबल बनाने के लिए किसका उपयोग करते हैं, Table Tag का। ठीक है, कैप्शन अगर लिखना तो कैप्शन का उपयोग करते हैं, टेबल हेडिंग लिखना तो टी एच का उपयोग करते हैं, ये हम सभी देखेंगे। टी आर टेबल का रो बनाना तो टी आर लिखते हैं। टेबल के अंदर कोई भी डाटा लिखना जैसे सीरियल नंबर, नेम, एड्रेस, ये तो हो गई हेडिंग टी एच में लिख देंगे। पर अगर हमको वन टू थ्री या फिर ने नेम में हमने राजेश कुमार, मुकेश कुमार जो भी हमने लिखे वो टी डी में लिखेंगे।
और टी एच हेड, ये इसका जो है टेबल हेडर होता है, ये जैसे टेबल हेडिंग होती है वैसे टेबल हेडर होता है। चलिए एक एक करके हम सबका उपयोग करके देखेंगे। जैसे हम नोटपैड में चलते हैं, नोटपैड में हम जो है स्ट्रक्चर हमने पहले से बना कर रखे हैं। तो इस स्ट्रक्चर में सबसे पहले हम क्या देते हैं, जैसे आ, टेबल हेडिंग को देने के लिए तो हम तो यहाँ टेबल एच थ्री ले लेते हैं और यहाँ दे देते हैं स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन। ये स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन हमने दे दी है टी एच में, मतलब हेडिंग जो होती है हमारी हेडिंग टैग, और यहीं से हम रन करने के बाद यहाँ पे लॉन्च इन गूगल क्रोम और इसको छोटा कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या आया है, स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन आ गया जो हमने हेडिंग थ्री दी है। अब आपको पता है हम टेबल बनाने के लिए Table Tag का उपयोग करते हैं और नीचे टेबल को बंद भी कर दो। ये तो हो गया टेबल, परंतु यहाँ टेबल बनाने से कुछ आया क्या? बिल्कुल नहीं आया। कब तक नहीं आएगा भाई? टेबल बनाना, जैसे हमने लिस्ट टैग को डिफाइन कर दिए थे, लिस्ट आई थी कि नहीं? जब तक कि एल आई डिफाइन नहीं किए थे तब तक लिस्ट नहीं आई थी। उसी प्रकार अगर हम टेबल में टी आर लेते हैं, टेबल की रो, फिर टेबल का डाटा लेते हैं, तब कहीं जाके यहाँ इन्फॉर्मेशन शो होगी। तो हम सबसे पहले लेते हैं टी आर, और टी आर हम लिए, टी आर मतलब वही सीरियल नंबर, नेम, एड्रेस वाली, जैसे मैं आपको फिर से दिखाता हूँ। तो देखिए टी आर मतलब ये कंप्लीट रो, जिसमें हमको कितने सेल लेना है, एक, दो, तीन। तो जो सेल लेना है उसको टी डी में डिफाइन करते हैं। तो देखिए यहाँ टी आर लिए और टी आर को नीचे बंद भी कर दो। टी आर को नीचे बंद इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हर एक लाइन, देखिए यहाँ से लाइन को ब्रेक करके नीचे लाइन में ले जाया जा रहा है, तो इसलिए टी आर को बंद करना जरूरी है। अब डाटा लेने के लिए टी डी लेते हैं, तो टी डी के लिए हम जो है, अच्छा टी डी ना लेकर हम टी एच ले लेते हैं। टी एच क्यों ले रहे हैं? क्योंकि टेबल हेडिंग ले रहे हैं, ठीक है। और यहाँ ले लेते हैं हम सीरियल नंबर और टी एच को बंद कर दो, टेबल हेडिंग, ठीक है। उसके बाद हम जो है फिर से टी एच लेते हैं और यहाँ ले लेते हैं नेम, और यहाँ पे टी एच को क्या कर दो, बंद कर दो। उसके बाद फिर टी एच ले लेते हैं एक और, आ, क्योंकि हमको एड्रेस भी लेना है, ये देखिए, ठीक। और यहाँ टी एच को बंद कर दिए। अब ध्यान से देखिए, इसको अगर मैं सेव करता हूँ और गूगल क्रोम में चल के हम जो है इसको रिफ्रेश करते हैं, तो देखिए ये तो बन गया है, पर यहाँ बॉर्डर नहीं आई है। ध्यान से देखिए बॉर्डर आई क्या? नहीं आई। तो जैसे मैंने बताया हर एक टैग हम उपयोग करते हैं तो हर एक टैग का एक गुण होता है, गुण मतलब एट्रीब्यूट। तो टेबल का भी एट्रीब्यूट होगा। टेबल का एट्रीब्यूट क्या होगा? बॉर्डर होगी, उसका बैकग्राउंड कलर होगा, बीजी कलर जिसे बोलते हैं। उसके अलावा उसके अंदर स्टाइल उपयोग कर लेंगे तो बहुत सारी चीज़, इमेज वगैरह ले सकते हैं। तो ये अलाइनमेंट होगा, विड्थ होगी, हाइट होगी, ये सब टेबल के एट्रीब्यूट है। तो हमारे लिए ज़रूरी है अभी बॉर्डर, बॉर्डर और बॉर्डर के बाद हम दे देते हैं पाँच और पाँच, अच्छा पिक्स, पिक्स दे देते हैं, यानी पिक्सल में दे देते हैं। ये पिक्सल हमने दिए और ले जाकर रिफ्रेश कर दो। अब ध्यान से देखिए, देखिए टेबल बन चुका है, बन गया टेबल।
अब टेबल बना है तो देखो टेबल हेडिंग आ गई है, सीरियल नंबर नेम एड्रेस। अब सीरियल नंबर नेम एड्रेस एक लाइन में आ गए, टेबल रो क्लोज भी हो गई। अब दूसरी रो लेना तो दूसरी रो को स्टार्ट करना पड़ेगा, तो एंटर करें और फिर टी आर लिए, फिर टी आर लेके हम टी आर को क्या कर देंगे क्लोज, और इसके अंदर हमको लेना है सीरियल नंबर के नीचे वन, एड्रेस नेम के नीचे नेम, एड्रेस के नीचे एड्रेस। तो जो टी मतलब टी एच लिए थे हमने, आप टी डी लेंगे। टी डी क्यों ले रहे हैं? देखिए टेबल के हेडिंग के लिए टी एच ले लिए और टेबल के डाटा के लिए हमने लिए टी डी। तो टी डी में हमने ले लिए यहाँ पे वन, और वन को लेकर हम टी डी को कर देते हैं क्लोज, ठीक है। उसके बाद हम फिर से एक और टी डी लेते हैं, यहाँ पे हम टी डी ले लेते हैं और टी डी में हम लिख देते हैं जैसे हमने लिखे थे आ, ये मुकेश, ठीक है। उसके बाद हम जो है इसको टी डी को क्लोज कर दें। तीसरा टी डी लेना ज़रूरी है, क्यों? क्योंकि तीसरा टी डी लेना ज़रूरी है। देखिए सीरियल नंबर नेम एड्रेस तीन चीज़ें लिए तो तीन हम यहाँ पे भी लेंगे, नीचे भी यहाँ एड्रेस ले लेते हैं हम जो भी लेना है, ठीक है। और टी डी को कर दिए क्लोज। अब देखिए तीन हमने हेडिंग ली है तो तीन हमने डाटा भी ले लिए। तीन के जगह चार डाटा लेंगे तो मिसमैच हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे आप वर्ड में चलेंगे तो देखिए यहाँ हमने तीन हेडिंग ली है तो तीन डाटा ली हैं सब में। देखिए उसी प्रकार हम यहाँ पे भी क्या करेंगे, तीन हेडिंग के लिए तीन डाटा लेंगे। तो यहाँ पे मैं सेव करके रिफ्रेश करूँगा, देखिए सीरियल नंबर के नीचे वन आ गया, नेम के नीचे नेम आ गया, एड्रेस के नीचे एड्रेस आ गया, ठीक है। अब ये हो गया हमारा एक रिकॉर्ड। यदि हम चाहते हैं यहाँ दस रिकॉर्ड पंद्रह रिकॉर्ड, तो ये जो ये वाला जो रिपीट मतलब ये जो लिखे हमने टी आर और टी आर क्लोज और तीन टी डी लिखे, इसको बार बार हम रिपीट करेंगे, ठीक है। जैसे मैं इसको अभी टाइम बचाने के लिए कॉपी कर देता हूँ और यहाँ टू लिख देते हैं, मुकेश के नीचे हम लिख देते हैं राजेश, और इसको सेव करके रिफ्रेश करते हैं तो देखिए दो हो गई। उसी प्रकार इसी को हम जो है फिर से क्या कर लेते हैं, नीचे टी आर बढ़ाते जाइए, टी आर बढ़ाते जाइए यहाँ पे, ये देखिए, और इसको रिफ्रेश करेंगे तो देखिए यहाँ पे ये बढ़ते जा रहा। कभी-कभी ये भी होता है कि हमको इसी के अंदर ऊपर हेडिंग लिखना होता है, यानी कि स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन इसके अंदर ही लिखना बॉर्डर में, तो हम क्यों ना इसकी जो है बॉर्डर, अच्छा जो हेडिंग लिखे हैं ये वाला, ये इन्फॉर्मेशन, उसको हम यहीं पे मतलब जैसे यहाँ एंटर करते हैं टेबल के जस्ट बाद, और यहाँ लिखते हैं एक टी आर, और टी आर लिखने के बाद हम जो है एक क्या लिखते हैं, टी एच लिखते हैं, और टी एच लिखने के बाद हम यहाँ लिख देते हैं क्या, स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन, स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन, और यहाँ हम टी एच को क्या कर देते हैं, अब देखिए टी एच को क्लोज़ कर दिए और टी आर हमारा क्लोज़ हो गया। टी आर क्यों क्लोज़ हो रहा है आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे हमको एक ही चीज़ लेना ऊपर साइड, तो अगर हम इसको सेव करके रिफ्रेश करते हैं तो आपको देखिए थोड़ा दिक्कत देखने को मिलती है। अब यहाँ देखिए हमने तीन लिए हैं, एक दो तीन, उसके लिए तीन टी एच लेना था ऊपर भी, पर तीन हमको लेने की ज़रूरत है क्या? नहीं, हमको सिर्फ हेडिंग लेना है यहाँ पे, ठीक है। तो इसके लिए हम यहाँ पे क्या देंगे, अच्छा देखिए कॉलम होता है एक और एक रो होती है। तो कॉलम अभी है खड़े में, ठीक है, और रो है आड़े में। तो हमको किसको काटना है, इसको कॉलम को काटना है। कॉलम, तीन कॉलम का एक ही कॉलम बन जाए। जैसे हम देखिए यहाँ पे अगर चले तो यहाँ नीचे चल के हम देखिए यहाँ बताता हूँ, इन तीनों को अगर मर्ज करना है तो हम राइट क्लिक करके मर्ज करते हैं। देखिए मर्ज सेल, देखिए मर्ज सेल कर दी तो एक ही बन गया। उसी प्रकार यहाँ मर्ज करने के लिए यहाँ पे होता है कॉल स्पेन। क्या होता है, कॉल स्पेन। तो कॉल स्पेन कितने का करना है, तीन की जगह एक आना चाहिए। तो सेव करोगे और सीधे जाकर आप रिफ्रेश करोगे तो आप ध्यान से देखिए कॉलम को काटना है तो कितने कॉलम काटना है, एक दो तीन। तीन को काटने के बाद एक बनना चाहिए, इसलिए हमने तीन दे दिए। और उसके अंदर क्या आना चाहिए, स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन। तो आया कि नहीं, बिल्कुल आया। उसी प्रकार अगर आपको रो काटना है तो रो काटने के लिए आप रो स्पेन करोगे। तो रो स्पेन वाला जो टारगेट है वो आपका है, यानी कि आपको उसका जो टास्क है वो हल करना है। कैसे करना है मैं बता देता हूँ। मान लो आपको वन देना है, देखिए यहाँ पे अगर हमको, चलिए यहीं पे करके बताता हूँ। अगर हमको इन दोनों का जो क्रम है वो वन ही देना है तो हम जो टी डी है ये वाला उसमें देंगे रो, बता देता हूँ, ठीक है, आप टेंशन नहीं लेना। तो कितने का देना है, दो का। परंतु जब आप दूसरे का ये क्रम दोगे, एक बात बताइए, यहाँ पे इसने दो को ले लिया है, ठीक है, तो ये दूसरे की कोई ज़रूरत है क्या, नहीं, तो जो नीचे वाला है उसको हम हटा देंगे। अब देखिए ध्यान से, देखिए यहाँ आ गया, मतलब हमने रो स्पेन करना भी देख लिए और कॉलम स्पेन करना भी देख लिए। इसको मैं वापस कर देता हूँ, ठीक है। ये देखिए अभी दिक्कत हो गई, यहाँ पे देखिए अब ये रो स्पेन है, इसको भी मैं कर दूंगा अंडू, यहाँ देखिए हो गया। तो इस प्रकार आप जो है रो स्पेन भी कर सकते हैं और कॉल स्पेन। कॉल स्पेन मैं रहने देता हूँ यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे बहुत सारी चीज़ होती है। टेबल की बॉर्डर तो हमने देख ली, टेबल की अलाइनमेंट भी देख सकते हैं। जैसे टेबल अलाइन अगर करना है तो इसका हम सेंटर अलाइन कर सकते हैं। ये देखिए रिफ्रेश करें तो देखिए ये अलाइन सेंटर ये काम क्यों नहीं कर रहा है, ये यहाँ पे इसका उपयोग स्टाइल के रूप में होगा। जैसे हम यहाँ पे स्टाइल एट्रीब्यूट लेंगे अभी सी एस एस में, तो चलिए मैं उपयोग करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे अलाइन, ठीक है, अलाइन, अलाइन ऐसे नहीं देना है, ऐसे देना है, ठीक है। ये हमारी सी एस एस है, ठीक। अब इसको रिफ्रेश करेंगे तो देखिए ये जो है हमारा यहाँ पे सी एस एस के रूप में अगर काम करेंगे तो ये अलाइन यहाँ पे हमारा काम कर लेगा, ठीक है। चलिए सी एस एस हम जो है आगे उपयोग करेंगे जब विस्तार से हम सी एस एस के बारे में बात करेंगे। तो अभी आपको जो है, अच्छा देना कहाँ था, यहाँ देना था, यहाँ अलाइन देना था, गलत जगह दे दिए थे हमने। चलिए यहाँ पे ये वाला सेंटर भी काम कर लेगा। तो देखिए सेंटर काम कर लिया, हमने गलत जगह दे दिए थे। तो स्टाइल के रूप में भी उपयोग हो जाएगा और जो नॉर्मली एट्रीब्यूट हम दे रहे हैं अलाइन उसके रूप में भी। इसके अलावा हम अगर टेबल की विड्थ देना चाहते हैं तो विड्थ भी दे सकते हैं। जैसे हम विड्थ दे देते हैं 400 पिक्सल। अब 400 पिक्सल देंगे, देखिए 400 पिक्सल विड्थ हो गई। 400 की जगह हम दे देते हैं क्या, 300।
ये देखिए 300 पिक्सल दिए, देखिए 300 पिक्सल विड्थ हो गई। हाइट भी दे सकते हैं, यहाँ पे H E I G H T जो हाइट होता है उसको हम दे देते हैं हाइट में कितना, ढाई सौ पिक्सल। इसको सेव करते जाओ, रन करते जाओ। देखिए हाइट विड्थ भी दे सकते हैं, पर आपको हाइट विड्थ देने की ज़रूरत नहीं है, डाटा के अनुसार ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, जो टेबल है वो एडजस्ट हो जाएगा। इसके अलावा सेल पेडिंग भी होती है। सेल पेडिंग, और सेल पेडिंग हम दे देते हैं दस, और दस अगर देते हैं तो देखिए यहाँ पे सेल पेडिंग मतलब होता है आ, अंदर से जो डाटा है उसकी गैप कितनी रहेगी बॉर्डर से। तो देखिए ये जो डाटा है इसकी बॉर्डर से गैप कितनी रहेगी वो होता है सेल पेडिंग, ठीक है। एक और होता है सेल स्पेसिंग, ठीक है, सेल स्पेसिंग, ठीक। और सेल स्पेसिंग कितनी देना है, तो देखिए हर एक सेल की आपस में दूरी, उसको बोलते हैं सेल स्पेसिंग। तो दोनों का उपयोग आप कर सकते हैं। जैसे मान लो मैं कम करता हूँ तो देखिए ये कम हो जा रहा है, इसका मतलब मैं अगर दस करता हूँ तो देखिए दस हो जा रहा है। अगर मैं सेल स्पेसिंग को फाइव कर देता हूँ, चलिए यहाँ पे ये मैंने फाइव कर दिया, ये देखिए छोटा हो गया। तो इस प्रकार आप इसका उपयोग कर सकते हैं। ये बहुत सारी प्रॉपर्टी है। टेबल का बीजी कलर होता है, उपयोग करके देखते हैं। टेबल का बीजी कलर हम दे देते हैं येलो, ठीक। अब देखिए ज़रा, देखिए टेबल का बीजी कलर येलो आ गया। तो हम बहुत सारी प्रॉपर्टी उपयोग कर सकते हैं। पर्टिकुलर टी आर का बीजी कलर अगर उपयोग करें तो देखिए यहाँ पे टी आर का बीजी कलर हम दे देते हैं ग्रीन, और ग्रीन देने के बाद इसको हम क्या कर देते हैं, यहाँ पे ग्रीन कर देते हैं। तो देखिए ग्रीन भी हो। देखिए यहाँ आप जो है हमने बीजी कलर लिए हैं, तो बीजी कलर आप कहीं भी ले सकते हैं। इसका मतलब है कि यानी कि दूसरी टी आर में भी ले सकते हैं, इन दूसरी टी आर में भी आप बीजी कलर ले सकते हैं। मान लो इसका बीजी कलर मैं ब्लू ले लेता हूँ और रिफ्रेश करते हैं, देखिए बीजी कलर आपका। और इसके अलावा हम जो है अगर टेक्स्ट उपयोग करके देखते हैं, टेक्स्ट अगर काम कर ले तो अच्छी बात है, नहीं तो हम स्टाइल के अंतर्गत उसको उपयोग करेंगे। टेक्स्ट हम ले लेते हैं क्या, वाइट, और यहाँ रिफ्रेश करते हैं तो देखिए ये काम नहीं करा। तो हम इनके बदले में यहाँ पे क्या उपयोग करेंगे, इनके बदले में हम उपयोग करेंगे यहाँ पे स्टाइल, और स्टाइल में हम देंगे कलर, और कलर में हम देंगे क्या, वाइट, और सेमीकोलन लगा के इसका जो बैकग्राउंड कलर है हमने यहाँ पे दे दिए बैकग्राउंड कलर। बैकग्राउंड कलर हम दे देते क्या, ब्लू। चलिए ब्लू दे दिए और रिफ्रेश करें। तो आप ध्यान से देखिए यहाँ पे स्टाइल के अनुसार भी हम फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। तो सी एस एस तो हम इसके बाद देखेंगे ना, अभी टेंशन नहीं लेना सी एस एस के लिए, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे हमने क्या क्या देखे यहाँ पे। हमने नॉर्मली टेबल के अनुसार टेबल बनाना देखें, Table Tag उपयोग करें, जिसमें हमने देखिए बॉर्डर लिए हैं, बीजी कलर लिए हैं, बॉर्डर लिए हैं, लाइन ली है, cell spacing, cell padding, height, width है, बैकग्राउंड है, बहुत सारी चीज़ हम इसमें ले ली। उसके बाद हमने देखिए टेबल हेडिंग को कॉल स्पेन करना देखिए, यानी कि चार पाँच कॉलम या तीन कॉलम को आपस में मर्ज करके एक करना, उसमें हेडिंग लिखना। उसके बाद हम जो है नॉर्मली स्टाइल देखे हैं, पर बाद में भी हम देखेंगे। टी एच यानी कि हेडिंग को जो है, जो फील्ड हेडिंग है उनको हमने टी एच में लिए और हर एक को हमने टी डी में लिए, और प्रत्येक लाइन को क्लोज करने के लिए देखिए ओपन और क्लोज करने के लिए टी आर लिए, बिना टी आर के यहाँ पे काम नहीं होगा। तो आई होप ये जो टेबल है वो आपको समझ में आया होगा। फिर भी अगर टेबल बनाने में कोई दिक्कत आ रही है आपको, आप बनाकर देखिए, ठीक है, और बनाने के बाद भी कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।